दोस्तों नमस्कार, आप सभी लोगों का साइंस ज्यान गैलरी में स्वागत करता हूँ, दोस्तों आज नए टॉपिक के साथ हम एक टेलम लेकर की भी आये हैं, तो सबसे पहले टॉपिक की बात करने से पहले हम टेलम की बात कर लेते हैं, इसे देख लेते हैं, उसके बाद सा तीलम की बात करते हैं, टीलम में सोता है Teaching Learning Material की, दोस्तों ये ए, बी, सी, ओ, ये एक एरपोर्ट है, ए, बी, सी, और ओ, ये सब एरपोर्ट है, ए एरपोर्ट से दो फ्लाइट जो हैं, दो जहाज उडान भरती हैं, बट दोनों के रास्ते अलग-अलग हैं, ए एरपोर्ट से दो उडाने भरने के बाद, एक जो फर्स्ट जो एरपोर्ट या फर्स्ट जो ये वाली प्लेन है, वो सबसे पहले बी इस्टेशन पे या बी एरपोर्ट पे पहुँचेगी, उसके बाद बी से सी पर जाएगी, दूसरी जो है A से निकलने के बाद O एयरपोर्ट पे और O एयरपोर्ट से C एयरपोर्ट पे पहुचेगी दूसरी प्ले तो देखते हैं और इनके बीच की जो डिस्टेंस है 40 किलोमेटर A से B 40 किलोमेटर B से C 40 किलोमेटर Here A से O 25 और O 2 C 25 किलोमेटर देखते हैं ये एयर बेश से चलने के बाद जो है B पर पहुचती है एयरोप्लेन तो 40 किलोमेटर की दूरी तैंक करती है Now अब आगे बढ़ने के बाद C पर पहुची 40 किलोमेटर की दूरी तैंकी दूसरी एरोप्लेन A से चलने के बाद ये O पर पहुची 25 किलोमेटर और C पर पहुची 25 किलोमेटर यानि 25, 25, 25, 50 किलोमेटर का दिस्टेंस इसने तैंक किया तो हम देखते हैं कि ये दोनो एरोप्लेन एक स्टेशन से चलने के बाद एक ही station पर आ रही है लेकिन दोनों में अंतर क्या है दोनों में डिफरेंस क्या है दोनों में अंतर यह है कि एक aeroplane जो है 80 km की दूरी तै करती है दूसरी 50 km की दूरी तै करती है और सी पर पहुँच जाती है तो जो 50 km की दिस्टेंस तै करती है वो एक shortest distance है यानि छोटा पैथ है छोटे लंबाई का रास्ता है जिससे यह सी पर पहुँच जाती है तो हम यह कह सकते हैं दोस्तों कि जो displacement is the shortest distance displacement is the shortest distance between the initial position and the final position of the body अर्था किसी समय में गतिमान वस्तु की अंतिम और प्रारंभीक इस्थितियों के बीच की निवनतम दूरी प्रारंभीक और अंतिम इस्थितियों की निवनतम दूरी यह तो अधिकतम दूरी है यह क्या है निवनतम दूरी है तो दो इस्थेशनों के बीच की निवनतम दूरी क्या है दो एरपोर्ट के बीच की जो निवनतम दूरी है वो displacement कहलाएगा उसे हम क्या कहेंगे displacement कहेंगे Now distance क्या कहाएगा Distance is the length of the path traveled by a body while moving from an initial position to final Distance क्या है कि a से c के बीच में जो path की लंबाईस नहीं ताएगी यदि यह 80 km की लंबाई ताएगी है तो इसका जो distance होगा वो 80 km होगा Distance क्या होगा 80 km तो यह distance यह भी हो है और distance यह भी है यह aeroplane 50 km का रास्ता ट्रै किया है तो इसका जो distance है 50 km हुआ इसका जो path है वो 80 km हुआ इसलिए इसका distance 80 km तो distance is the length of the path traveled by a body while moving from an initial position to final position अथात किसी समय में गतिमान वस्तु द्वारात तैं किये गए पथ की लंबाई को दूरी कहते हैं पथ की लंबाई को क्या कहते हैं दूरी कहते हैं जबकि displacement क्या होता है दोस्तों दो बिंदूओं के बीच दो इस्थितियों के बीच क्या दो बिंदुओं के बीच सार्टेस्ट दूरी, कम से कम दूरी displacement कहलाता है. Now, distance measure is always positive, distance हमेशा क्या होगा? Positive होगा, distance क्या होगा? हमेशा positive होगा, जैसे ये 40-80 km चला और पुना ये बैक आ गई, एरोप्लेन, तो ये एरोप्लेन फिर 80 बैक आई, इसलिए 160 km का distance इसने ताए कर लिया, लंबाई ताए कर लिया, इसलिए इसका जो distance है, वो 160 km हो गया, अब ये एरोप्लेन, यहां से गई, तो ये 50 km ताए किया अपना distance, तो यहां पे जो इस एरोप्लेन का जो displacement है, वो 50 km है, लेकिन यहीं एरोप्लेन यदि बैक आ गई, अपने ही अस्थान पर बैक आ गई, तो इसका जो displacement है, 50 और 50, 50 और 50, 100 नहीं होगा, बलकि 50 में से 50 को घटा दिया जाएगा, क्योंकि displacement, one point to another point देखा जाता है, एक बिंदू से दूसरे बिंदू के बीच देखा जाता है, और यहां पर क्या है, कि यह जहां से चली थी, वहीं पे चली आई, जहां से चली थी, वहीं पे चली आई, इसलिए displacement क्या हो गया, जीरो हो गया, 50 मैंनस 50 इक्वल टू जीरो, तो distance measured is always positive, it can be positive, negative, equal and zero, यह क्या हो सकता है, यह positive भी हो सकता है, नेगेटिव भी हो सकता है, equal भी हो सकता है, और zero भी हो सकता है, अब positive की बात तो आप समझ गया है, जीरो की बात तो समझ गया आप, लेकिन negative कैसे होगा, या equal कैसे होगा, equal कैसे होगा दोस्तों, जैसे यह है, यह आप देख रहा हो, यह aeroplane यहां से चली और 50 किलो मेटर चली, तो path की लंबाई कितनी तैकिया इसने, 50 किलो मेटर, कितना तैकिया, 50 किलो मेटर, AO, OC equal to 50 किलो मे और अब लास्ट रहा गया negative की बात, negative कैसे हो रहा है, आप यह देखिए, यहाँ पर diagram बना हुआ, इसको आप देखेंगे, जैसे O, अब इसका initial points क्या है, O है, O से शुरू किया, A के पास गई 10 किलो मेटर, 10 किलो मेटर के बात, B पे गई 10 किलो मेटर, तो और फिर B से पुना लाटी, तो O से होते हुए, C पर आ गई, तो क्या देख रहा हैं हाँ, कि 20 here, और 20 here, अब यहाँ पर O पर आते ही, 0 हो गया, फिर O पर रुकती नहीं है, बल्कि और पीछे 10 चली आती है, तो total, जो displacement है, minus 10 हो गया, क्योंकि यहाँ पर 0 और फिर पीछे आ रहे ही, तो इसलिए minus 10 हो जाएगा, displacement क्या हो गया, minus 10 हो गया, लेकिन distance क्या हुआ, 50 km, total, यहाँ से यहाँ तक आने में पूरा displacement है, distance है, जो दूरी है, वो कितना तैंकिया इसने, पैत की लंबाई कितना तैंकिया, आप देख सकते हो, यहाँ से 10, फिर 10, 20 हो गया, फिर लोटी यहाँ तो 20, फिर displacement minus 10 km का, तो इसलिए distance measured is always positive, हमेशा positive होता है, जबकि it can be positive, negative, equal and zero भी हो सकता है, it is a scalar quantity, यह क्या है, एक scalar quantity है, यानि यह जो है एक अधिसरासी है, यह अधिस मने अनुपस्थित, इस मने दिसा, जिसमें दिसा अनुपस्थित होती है, it is a scalar quantity, वेक्टर क्वेक्टित, यह क्या असा मने सहीद, दिस मने दिसा, जिसमें दिसा उपस्थित होती है, now distance greater than displacement, distance greater than displacement, distance हमेशा, distance हमेशा क्या होता है, या तो बराबर होगा, या तो greater than होगा, किस से displacement, now displacement हमेशा कम होगा, या बराबर होगा, या हमेशा कम होगा, किस से, distance से, ठीक है, हमेशा बराबर होगा, या कम होगा, कैसे, इसे भी आप समझ लेजिए, यदि यहां से चला, यहां पे, यहां पे गया, तो distance और displacement दोनों क्या है, 50-50, बराबर होगया, लेकिन यहां से back आ गया, तो 50 back आ गया, लेकिन displacement क्या, distance क्या हुआ, 50-50, 100 होगया, 100 किलो मेटर होगया, तो दोस्तों, displacement हमेशा, लेज दिन होगा, या, इक्वल होगा, किसके, distance के, ठैक्यू दोस्तों, मुझे उमीद है कि आप लोगों को यह वीडियो जरू समझ में आया होगा, यदि वीडियो समझ में आया है, तो आप लाइक करें, सस्क्राइब करें, और अन्य लोगों को सेयर भी करें, ताकि और लोगों को इसका लाभ मिले, थैंक्यू, वेरी वेरी थैंक्यू,